Hello student, welcome back to my channel कम से गीता। तो आज हम जो बात करने वाले हैं UGC NET JUNE 2024 के एग्ज़ाम के बारे में बात करने वाले हैं। तो आपका एग्ज़ाम डेट भी आ चुका है। तो सबसे पहले जो हम बात करने वाले हैं, यहाँ पर हम सबसे पहले देखेंगे एग्ज़ाम डेट देखेंगे और मोड ऑफ एग्जामिनेशन और यहाँ पर pattern of examination, subject and syllabus of test और medium of question paper, marking scheme, इसके बारे में बहुत ही शॉर्ट में आप लोग को बता देंगे, आपका बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो देखने वाले हैं कि आपका जो फॉर्म फिल करने की जो डेट है, आप लोगों ने, आप लोग को पता ही लग गया होगा कि जो फॉर्म फिल करने की डेट है ट्वेंटी अप्रैल को आपका जो है फॉर्म फिल करने की डेट स्टार्ट हो गई है और बाकी जो है टेन मई तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर यहाँ पर बात करते हैं फ़ीस की, यहाँ पर जो दी है लास्ट डेट दी है वो इलेवेंथ मई 2024 यानी कि इलेवेंथ मई तक दी है और यहाँ पर टाइम भी दिया है कि इलेवन फिफ्टी पी एम तक आप लोग जो है फ़ीस पे कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर जो दूसरी बात करने वाले हैं जो फीस के लिए, तो फीस में यहाँ पर जो जनरल की है इलेवन फिफ्टी दी है, यहाँ पर बाकी ओबीसी की six hundred and S T S C का आपका थ्री ट्वेंटी फाइव दिया है। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट बात करने वाले हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो करेक्शन या जैसे बहुत सारे स्टूडेंट का गलत हो जाता है या फिर बाद में याद आता है कि इसमें ये मिस्टेक हो गई है, तो यहाँ पे करेक्शन की भी डेट दी गई है थर्टीन मई को आप लोग जो है थर्टीन मई से लेकर फिफ्टीन मई तक आप लोग इसमें करेक्शन कर सकते हैं। अगर यहाँ पर बात करते हैं जो डेट ऑफ एग्जामिनेशन, तो यहाँ पर डेट ऑफ एग्जामिनेशन का दिया हुआ है सोलह जून को आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, ठीक है। और बाकी यहाँ पर बात करते हैं ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन, ये मतलब सोलह जून से आपके स्टार्ट हैं, बाकी जो है आपके अलग-अलग हैं। बाकी जो है ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन का इसमें है एक सौ अस्सी मिनट यहाँ पर दिया हुआ है, यानी कि जो तीन घंटे में आपका जो पेपर होगा, इसमें कोई भी ब्रेक नहीं होगा, कोई कुछ भी नहीं होगा। जैसे पेपर वन और पेपर सेकंड जो है वही आपका पेपर होगा, ठीक है, जो मतलब ओवरऑल आपका तीन घंटे ही टाइम दिया जाएगा। बाकी बात करते हैं टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन की बात करते हैं, तो ये तो अब यहाँ पर जो है एग्ज़ाम के बाद जो है मतलब, मतलब जो है पता लगेगा कि आपका जो कैसा रहेगा जो भी एग्ज़ाम है। और मतलब ये तो जो आपका एडमिट कार्ड आएगा तो उसमें बताया जाएगा कि आपको किस टाइम पहुंचना है, किस टाइम, वो सब मेंशन होगा आपके एडमिट कार्ड में, ठीक है। तो बाकी जो है एग्ज़ाम से पहले ही आपका जो है एडमिट कार्ड आ ही जाएगा, दस पंद्रह दिन पहले भी आपका आ सकता है, तो ठीक है। तो ये तो चलो बाकी बात रही। बाकी अगर हम जो अब बात करने वाले हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अब जो सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट बात करने वाले हैं मोड ऑफ एग्जामिनेशन, ये सबसे बड़ा बदलाव यहाँ पर ये हुआ है, क्योंकि अभी तक आप लोग का जो एग्ज़ाम होता था कैसा होता था, ऑनलाइन एग्ज़ाम होता था, लेकिन अब जो है वो O M R S based कर दिया गया है, यानी कि आपका जो एग्ज़ाम होगा वो ऑफलाइन एग्ज़ाम होने वाला है। तो ये आपके लिए अच्छा है, बहुत सारे स्टूडेंट हैं उनको प्रॉब्लम भी होती थी सिस्टम पर बैठने के लिए। तो बाकी अगर बात करते हैं यहाँ पर जो एग्जामिनेशन है इसका पैटर्न क्या रहेगा, तो इसमें मार्क्स दिए हैं। पहले हम नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं। सेम इसमें कोई चेंज नहीं हुआ है, पहले भी फिफ्टी आते थे और अब भी फिफ्टी आएंगे।
बाकी जो सब्जेक्ट का है हंड्रेड आएगा और यहाँ पर जो है हर एक क्वेश्चन को आपका दो मार्क्स होगा, यानी कि आपका सही मार्क्स पर जो है सही मार्क्स पर जो आपके दो नंबर मिलेंगे। अगर बाई चांस कोई भी जो क्वेश्चन गलत भी हो जाता है तो आपका इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, बस ये है कि आपको वो नंबर नहीं मिलेगा, ठीक है। ये तो हो गया यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस और मार्क्स दोनों हो गए। अब हम जो बात करने वाले हैं, जो नेक्स्ट जो बात करने वाले हैं, आपका जो ये मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, इसमें जो आप लोग देख रहे हैं ना मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर, इसमें आपको क्या करना है कि जो हिंदी और इंग्लिश इसमें दोनों दिए होंगे जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो आपको यहाँ पर बहुत ही केयरफुली एक चूज़ करना है। तो बाकी जो है यहाँ पर बाद में चेंजेस, बाद में भी चेंजेस हो सकता है जब आपका करेक्शन का डेट आएगा, लेकिन उसके बाद आपका चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब हम यहाँ पर जो नेक्स्ट बात करने वाले, अब यहाँ पर बात करेंगे क्वालिफिकेशन एग्जामिनेशन। तो क्वालिफिकेशन एग्जामिनेशन में यहाँ पर जो है कि यहाँ पर जनरल अनरिजर्व्ड, जनरल EWS, बाकी जो है इन कैंडिडेट के लिए 55% मार्क्स होना चाहिए, यानी कि इसमें मास्टर डिग्री, यानी कि जो आपका पीजी है उसमें आपका 55% मार्क्स होने चाहिए। अगर हम यहाँ पर दूसरी बात जो करने वाले हैं कि जो ओबीसी हो गए, एससी, एसटी, इन लोगों के लिए 50 मार्क्स के लिए यहाँ पर आप लोग जो है 50 मार्क्स होंगे पीजी में, तो आप लोग यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, अब यहाँ पर जो देखने वाले हैं AGE RELAXATION, इसमें भी बहुत ज़्यादा स्टूडेंट को प्रॉब्लम रहती है क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आता है। तो देखो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि देखो जेआरएफ जो फॉर्म फिल करेंगे, जो जेआरएफ के लिए, यानी कि उनका थर्टी ईयर होना चाहिए, यानी कि इस यहाँ पर दिया हुआ है कि जो है थर्टी ईयर। बाकी अगर यहाँ पर जो दूसरी देखने वाले हैं कि जो आपका एस सी एस टी, ऐसा नहीं है कि मतलब इनको AGE RELAXATION नहीं मिलेगा, मिलेगा फाइव ईयर का मिलेगा। अब किन को मिलने वाला है वो O B C, S C और एस टी, पी डब्ल्यू डी, तो इन लोग को मिलने वाला है, ठीक है। तो ये रही यहाँ पर इसका AGE RELAXATION के बारे में। एक यहाँ पर उन लोग के लिए भी एक ऑप्शन और है कि अगर बाई चांस किसी स्टूडेंट की, अ, की थर्टी प्लस एज होती है या फिर वो लोग इस कैटेगरी में नहीं आते हैं, उनको AGE RELAXATION नहीं मिल पाता है, तो आप लोग एक यहाँ पर जब फॉर्म फिल करेंगे तो उसमें ऑप्शन भी आएगा कि आप लोग नेट के साथ पीएचडी करना चाहते हैं या, या जो है, क्योंकि जेआरएफ तो उनका हट जाएगा, तो वो उन लोग के लिए कोई भी एज लिमिट नहीं है, ठीक है। तो वो लोग अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। बस ये है कि उनका जो एज लिमिटेशन जो भी है, AGE RELAXATION जो मिलेगा सिर्फ ओनली यहाँ पर जेआरएफ के लिए है, ठीक है। बाकी उन लोग के लिए अदरवाइज़ यहाँ पर किसी के लिए नहीं है, नेट और पीएचडी के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट पॉइंट देखने वाले हैं, बाकी जितनी इन्फॉर्मेशन थी मैंने आप लोग को यहाँ पर जितना भी था वो पूरा बता दिया है, जो इंपॉर्टेंट था, इससे ज़्यादा नहीं। बाकी जो भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने फॉर्म फिल नहीं किया है तो वो अपना फॉर्म फिल करना स्टार्ट कर दें और अपनी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दें। बाकी जो डेट जो मतलब सब्जेक्ट का है वो अब नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को डाल देंगे, तो इनका क्या सब्जेक्ट मतलब जो सब्जेक्ट में क्या-क्या टॉपिक हैं, क्या-क्या चेंजेस हुए हैं, वो सब आपको नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे, ठीक है। Okay, thank you everyone.